फाइनली जिसकी मुझे तलाश थी, आज वो मिल ही गया। मैं काफ़ी टाइम से ढूंढ रही थी कि मुझे अम्बाला में कहीं nursary मिल जाए। nursary मिली, लेकिन काफ़ी दूर थी, बट ये था कि चलो कोई नहीं, हम विज़िट कर सकते थे। तो आज हम वहाँ पे विज़िट किए। ये nursary एसबीआई बैंक के सामने ही थी, आर्मी एरिया में। यहाँ जाने के बाद काफ़ी अच्छे अच्छे मुझे प्लांट्स दिखे जिनकी मुझे ज़रूरत थी। और यहाँ पे तो कई कलर के रोज़ फ्लावर भी थे जो देखने में बहुत ही प्यारे लग रहे थे, वाइट, ऑरेंज, पिंक। और ये साथ में ये वाले फ्लावर जिसका मुझे नाम नहीं पता था। फिर काफ़ी सोचने के बाद मुझे ऐसा लगा कि ये अलमांडा तो नहीं है। फिर मैं श्योर हुई, मैंने कहा हाँ ये तो अलमांडा ही है। क्लैंचो, काफ़ी तरह के अलग अलग वैरायटी के इस nursary में पौधे थे जो मुझे बहुत ही अच्छे लग रहे थे। इस तरह से हमने पूरा nursary विजिट किया। और ये मोरपंखी का पौधा, अभी कुछ दिन पहले, कुछ दिन पहले क्या, कुछ दिनों से अम्बाला में बहुत ज़्यादा बारिश हो रही थी, जिसका आप देख सकते हैं कैसे हर जगह पानी पानी भरा हुआ है। इनके मोस्टली सारे गमले इस पानी में डूबे हुए हैं। और ये देखिए इस तरह इन्होंने चंपा की कटिंग लगा रखी थी। हमें तो वो बड़ा वाला चंपा बहुत ही अच्छा लग रहा था, जो गमले में नहीं था, उन्होंने ज़मीन में लगाया हुआ था। मुझे और मेरे हस्बैंड को काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्ट कर रहा था वो बड़ा वाला चंपा। तो कह रहे इसी को ले चलते हैं। मैंने कहा नहीं नहीं, इसको कैसे लगाएँगे हम, छोटे चंपा कटिंग, आप कटिंग ले आइएगा, मैं कटिंग से ही लग जाता है, कटिंग से हम इसे लगा लेंगे। हम ऐसी पूरी nursary घूमते रहे, हमें अलग अलग तरह के प्लांट्स मिले। कई प्लांट्स तो ऐसे थे जिनका हमें नाम भी नहीं पता था, और बट जो भी हो हमें तो ये रोज़ अपने तरफ अट्रैक्ट कर रहे थे। ये जो बुश वाले रोज़ होते हैं ना, छोटे छोटे, जिसमें मोस्टली एक साथ गुच्छों में फ्लावरिंग होती है, वो वाले रोज़ थे। और इनके पास चांदनी का भी पौधा था। और ये देखिए तुलसी का प्लांट, साथ में ये कल इनमें अभी फ्लावरिंग नहीं हुई थी, बट इसके लीफ काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव कर रहा था। हम इसी तरह आगे बढ़े, आगे हमने और भी अच्छे अच्छे प्लांट देखे। और ये इन्होंने टोपियारी बना रखी थी, मोर के शेप का टोपियारी दे रहे थे, जो अभी पूरा प्रॉपर नहीं बना था, बट अभी आधा ही था, आधा ही बहुत प्यारा लग रहा था। और ये इंडोर प्लांट, इंडोर प्लांट बहुत ही अच्छे लग रहे थे, जिसकी मुझे बहुत ज़्यादा ज़रूरत थी। और ये देखिए ये तो बहुत ही प्यारा लग रहा था, बट मुझे इसका भी नाम नहीं पता था। अगर आप लोगों को नाम पता होगा तो प्लीज़ मुझे कमेंट कीजिएगा कि किस चीज़ का पौधा है ये। और ये देखिए ये पिंक वाला जिसका मैं ऑनलाइन सर्च कर रही थी, ऑनलाइन मुझे ये कोई टू फिफ्टी समथिंग का वो पड़ रहा था। मैं सोचा एक बार nursary विजिट करती हूँ, क्या पता मुझे और सस्ते मिल जाए। मुझे इनके लिए बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट करते हैं। मैंने एक दो यूट्यूबर्स का भी देखा था जो इंडोर प्लांट का था, मुझे बहुत ही अच्छे लगे। मैंने उससे पूछा भी कि मतलब कहाँ पे मुझे ज़्यादा सस्ता पड़ेगा, nursary में या फिर ऑनलाइन। उन्होंने कहा कि अपने आसपास आप nursary विजिट कीजिए। जब मैंने nursary विजिट किया, लेकिन काफ़ी अच्छे अच्छे इनके पास थे, लेकिन वही चक्कर था ना कि जब जिस टाइम पे हम गए हैं तो बारिश का सीज़न था और उसका जो गार्डनर था वो अवेलेबल ही नहीं था, तो हमें किसी भी प्लांट का प्राइस पता नहीं चला। लेकिन जो उनके वर्कर्स थे उनके हमने पता किया, इनके रेट इतने ज़्यादा हाई थे, पता नहीं मतलब ये जो वर्कर था वो रेट हाई बता रहा था या इस nursary के रेट ही इतने हाई थे। चार सौ, पाँच सौ पर प्लांट बता रहे थे, जो मुझे काफ़ी ज़्यादा कॉस्टली लगा। मुझे ऐसा लगा इतने इतने सस्ता तो मैं ऑनलाइन ही ले सकती हूँ, ऑनलाइन ज़्यादा बेटर है। बट कुछ भी हो, मुझे पौधे बहुत ही अच्छे लग रहे थे। मैं इनसे कह रही थी, आप मुझे बर्थडे पे ना प्लांट से सारे गिफ्ट कर देना, मुझे और कुछ नहीं चाहिए, आप ये प्लांट ही गिफ्ट कर देना। और सारे पौधे देखने के बाद फाइनली जब हम पहुँचे, और ये देखिए इन्होंने विंटर की तैयारी स्टार्ट कर दी था। पेटोनिया भी इन्होंने अलग अलग पेटोनिया था और जीनिया इन्होंने लगाया हुआ था। और ये डेंथरस में भी इनके फ्लावरिंग हो रहे थे। मैंने पूछा, ये आप सैपलिंग्स कैसे देंगे? तो कह रहे हैं फोर्टी रुपीज़ पर बैग। मैंने कहा, इतने छोटे छोटे और फोर्टी रुपीज़ पर बैग। मैंने कहा, इससे अच्छा हम फोर्टी रुपीज़ में एक पैकेट बीज लेकर के ना ग्रो कर ले, वो तो ज़्यादा सस्ता पड़ेगा। तो उन्होंने कहा, तुम्हें कुछ लेना भी है, बस ऐसे ही कर। मैंने कहा, यार महंगे हैं, मुझे लेना है। और ये देखिए अंकल कैसे बत्तखों को बुला करके खाना खिला रहे थे और बत्तख इनकी आवाज़ सुनती भागे भागे दोनों आए। ये दृश्य बहुत ही अच्छा लग रहा था हमें। फाइनली इसी तरह हमने पूरा nursary विजिट किया और ओवरऑल ये रहा कि मैंने एक भी प्लांट नहीं लिया क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा ये महंगा लग रहा था। और फाइनली इसी तरह मैं nursary को बाय बाय कहते हुए अपने घर को आ गए। Thank you friends, कैसा लगा हमारा nursary विजिट आप भी बताइए, क्या ये पौधे सच में महंगे थे या मुझे महंगे लग रहे थे?